नमस्कार, मैं Trinath Rana. कहते हैं कि आज से हजारों वर्ष पूर्व हमारे पूर्वज, जिन्हें आजकल हम आदि मानव कहते हैं, वे जंगलों में पहाड़ों पर स्थित गुफाओं में रहा करते थे। वर्तमान समय में भी स्थान विशेष पर ऐसी प्राचीन गुफाएं हमें देखने को मिल जाती हैं। इनमें से सर्वाधिक प्रसिद्ध हैं हमारे छत्तीसगढ़ के Raigarh जिले में स्थित सिंघनपुर की गुफाएं। सिंघनपुर में स्थित पहाड़ी पर हमें देखने को मिलते हैं कई प्राचीन शैलाश्रय और इनमें से कुछ की दीवारों पर अंकित हैं गैरिक रंग के शैलचित्र। पुरातत्वविदों का मानना है कि ये शैलचित्र आदि मानवों द्वारा बनाए गए हैं। तो आइए हम चलेंगे सिंघनपुर एवं अवलोकन करेंगे वहां स्थित प्राचीन शैलाश्रयों का एवं उनकी भित्तियों पर अंकित गैरिक रंग के शैलचित्रों का।
Raigarh रेलवे स्टेशन से लगभग इक्कीस किलोमीटर दूर पश्चिम दिशा में Raigarh Kharsiya मार्ग पर स्थित है ग्राम सिंघनपुर। सिंघनपुर के उत्तर दिशा में सघन वन है। मार्ग से दाईं तरफ हमें दिखाई देता है गुफा का प्रवेश द्वार, जिसके पार्श्व में एक पटल पर अंकित है गुफा के संबंध में सामान्य जानकारी। गुफाएं जिस पहाड़ी पर अवस्थित हैं वहां तक पहुंचने के लिए हमें सघन वन को पार करना पड़ता है। ये वन अत्यंत कंटीले व पथरीले हैं। इन कंटकाकीर्ण मार्गों को पार करने के लिए हमारे पास दो विकल्प हैं, या तो पहले से बनी पगडंडी का प्रयोग करें अथवा अपना मार्ग स्वयं बनावें। परंतु दोनों ही परिस्थितियों में कठोर परिश्रम के अतिरिक्त कोई विकल्प नहीं है। पहाड़ी काफ़ी ऊंची है और इन मार्गों से वहां तक चढ़ने के लिए लगभग आधे घंटे से एक घंटे तक का समय लग जाता है। यह यात्रा काफ़ी समय साध्य व श्रम साध्य होती है, परंतु पहाड़ी की ऊंचाई पर पहुंचने पर सम्मुख का दृश्य देखकर मन आनंदित हो जाता है व यात्रा की थकान लगभग लगभग आधी हो जाती है। इस पहाड़ी पर अनेक प्राचीन शैलाश्रय हैं। यदि हम इनकी गिनती पश्चिम से पूर्व की ओर करें तो वर्तमान में जो गुफा आपको दिखाई दे रही है यह प्रथम क्रमांक में आवेगी।
इस गुफा का मुख काफ़ी विशाल है व इसके भीतर का स्थान और भी बड़ा। आइए इसके भीतर प्रवेश करके देखते हैं। गुफा के भीतर की भित्तियां गीली व फिसलन भरी हैं और यह मौसम भी वर्षा ऋतु का है, अतः दीवारें गीली हैं। गुफा की निचली सतह पर चमगादड़ों की बीटें भरी हुई हैं। ऊपर हमको चमगादड़ उड़ते हुए दिखाई देते हैं। जैसे जैसे हम गुफा के भीतर प्रवेश करते जाते हैं, स्थान कम होते जाता है और रोशनी भी कम होने लगती है। एक निश्चित दूरी के बाद हम और भीतर प्रवेश नहीं कर सकते क्योंकि स्थान अत्यंत कम हो जाता है। हो सकता है किसी समय में आदि मानव इन गुफाओं में रहते हों, परंतु वर्तमान में तो चमगादड़ों ने इस गुफा पर अपना आधिपत्य जमा रखा है। गुफा की छत काफ़ी ऊंची है, अर्थात भीतर रहने के लिए पर्याप्त स्थान उपलब्ध है। निश्चय ही यह आदि मानवों के रहने के लिए उपयुक्त आवास रही होगी। चमगादड़ की बीटों के कारण भीतर का गंध अरुचिकर है। आइए बाहर के दृश्यों का आनंद लेते हैं। अब हम चलते हैं शैलाश्रय क्रमांक दो की ओर। यदि हम प्रत्येक गुफा को एक घर समझें और इस पहाड़ी को आदि मानवों का एक गांव, तो वर्तमान में हम इस पहाड़ी का जो दृश्य आपको दिखा रहे हैं वह इस स्थान का विद्यालय होगा, क्योंकि इसी स्थान पर अंकित हैं आदि मानवीय साक्षरता के चिन्ह, अर्थात आदि मानवों द्वारा अंकित शैलचित्र जो इस स्थान को विशिष्ट बनाते हैं। एक हिरण की मुखाकृति आप सामने देख रहे हैं। ये शैलचित्र हजारों वर्षों तक प्राकृतिक विषमताओं के साथ संघर्ष करने के उपरांत भी अपना अस्तित्व बनाए रखने में सफल रहे हैं। अर्थात इन चित्रों को बनाने के लिए जिन रंगों का प्रयोग किया गया होगा वो निश्चय ही
उच्च कोटि के रहे होंगे।
गेरू, गोंद अथवा पशुओं की चर्बी, न जाने किन वस्तुओं का प्रयोग किया गया होगा इन चित्रों को बनाने के लिए।
शिकार का यह दृश्य इस स्थान का सर्वाधिक प्रसिद्ध चित्र है। एक वन भैंसे का शिकार करते हुए कुछ लोग व ऊपर दौड़ते हुए हिरण आप देख सकते हैं। इन जानवरों को घेरे हुए मानवों की टोली जो कि इनका शिकार कर रही है। इस शिकार दृश्य के पार्श्व में एक मानव पंक्ति भी दिखाई दे रही है। कुछ लोग इसे नर्तक टोली कहते हैं, परंतु मेरे विचार से यह शिकारियों की टोली है जो जानवर को सामने से घेर रही है। नीचे हाथ में हथियार लिए हुए दो मानवाकृतियां स्पष्ट रूप से देखी जा सकती हैं। उसके नीचे एक धुंधली मानवाकृति व उसके पार्श्व में नर्तक युगल आप देख सकते हैं। पार्श्व चट्टान पर एक चौपाए जानवर की आकृति भी दिखाई दे रही है। आदि मानव संभवतः आगामी पीढ़ी को जीवन जीने के तरीके सिखाने के लिए इन चित्रों का प्रयोग करते थे। शिकार का यह दृश्य इस स्थान का सर्वाधिक प्रसिद्ध दृश्य है। आगे प्रस्तुत है पहाड़ी की ऊंचाई से निचली समतल जमीन का विहंगम दृश्य। यह दृश्य अत्यंत मनमोहक है। नीचे से लेकर ऊपर तक इस पहाड़ी की सुंदरता एवं भव्यता देखते ही बनती है। अब हम बढ़ते हैं शैलाश्रय क्रमांक तीन की ओर। दूर से देखने पर अनुपातिक रूप से यह गुफा छोटी लगती है और यह छोटी है भी। इसका मुख अत्यंत छोटा है, इसमें हम खड़े होकर प्रवेश नहीं कर सकते, परंतु घुटनों के बल बैठकर हम आसानी से इसके भीतर प्रवेश कर सकते हैं। यह रहने के लिए उपयुक्त हो अथवा न हो, परंतु लेटकर अथवा बैठकर आराम करने के लिए यह गुफा पर्याप्त स्थान प्रदान करती है। गुफा के सम्मुख सिरे से आती हुई रोशनी हम देख सकते हैं। भीतर एक निश्चित दूरी के पश्चात यह अत्यंत सकरी हो जाती है, जिससे आगे बढ़ना संभव नहीं होता। यह एक सुरंगनुमा शैलाश्रय है। गुफा की दीवारें एवं गुफा के भीतर से सम्मुख दृश्य।
यहाँ से बाहर निकलकर जब हम कुछ दूरी तक आगे बढ़ते हैं तब अपेक्षाकृत अधिक ऊंचाई पर हमें शैलाश्रय क्रमांक चतुर्थ मिलता है। आइए इसके भीतर प्रवेश करते हैं। यह गुफा ऊंचाई में तो पर्याप्त बड़ी है, परंतु यह अधिक लंबी नहीं है। शैलाश्रय क्रमांक एक की तरह इसके भीतर भी चमगादड़ों ने अपना आधिपत्य जमा रखा है। गुफा के ऊपरी हिस्से पर एक पत्थर हट जाने के कारण भीतर रोशनी आने लगी है, अर्थात इसके भीतर पर्याप्त रोशनी उपलब्ध है। यह गुफा का सम्मुख दृश्य है और गुफा का मुख आप देख सकते हैं। गुफा की छत भी पर्याप्त ऊंची है। रोशनी के साथ साथ वर्षा का जल भी भीतर आ जाता है। रहने हेतु उपयुक्त स्थान है। इसी गुफा के सम्मुख एक स्थान पर, जिसे हम शैलाश्रय तो नहीं कह सकते, परंतु विश्राम के लिए उपयुक्त स्थान हमें मिलता है। इसके आगे स्थित है एक अत्यंत महत्वपूर्ण शैलाश्रय। सामने से देखने पर इसका मुख अत्यंत छोटा दिखाई देता है, परंतु जैसे ही हम इसके भीतर प्रवेश करते हैं हमें पर्याप्त स्थान मिलता है। पहली बार इसके भीतर प्रवेश करने का विचार मेरे लिए अत्यंत भयावह था, परंतु फिर भी मैंने इसके भीतर प्रवेश किया। एक संकरे मार्ग से इसके भीतर प्रवेश किया जा सकता है। जैसे जैसे हम भीतर प्रवेश करते जाते हैं अंधेरा बढ़ता जाता है और भीतर प्रवेश करने पर हमें एकदम गुप्त अंधेरा दिखाई देता है। गुफा की छत से पानी टपक रहा है। गुफा के भीतर रोशनी बिल्कुल नहीं है। मन बार बार आशंकित होता है, न जाने भीतर कौन सा जानवर हो। भीतर यह गुफा पर्याप्त बड़ी है। यह गुफा का सम्मुख दृश्य है। कैमरे की फ्लैश लाइट में भीतर का दृश्य कुछ इस प्रकार दिखाई देता है। इसके भीतर भी चमगादड़ों का आवास है। इस गुफा से कुछ ही दूरी पर सामने एक आवास योग्य स्थान है। ऊपर छतनुमा संरचना है व नीचे रहने योग्य जगह, और इसके सामने कुछ ही दूरी पर एक छोटी गुफा, जहां कदाचित कोई जंगली जीव रहता है।
धरती की प्यास बुझाती यह सुंदर श्रावणी निर्झरिणी, और उसी के पार्श्व में स्थित है एक और शैलाश्रय। बाहर से देखने पर यह शैलाश्रय छोटा दिखाई पड़ता है, परंतु जब हम भीतर प्रवेश करते हैं तब यह आवास योग्य पर्याप्त स्थान प्रदान करता है। दूर से देखने पर हमें दिखाई देते हैं इसके भीतर किसी जंगली जीव के खाए हुए भोजन के अवशेष, अर्थात यह स्थान वर्तमान में किसी जंगली जीव के आवास के रूप में उपयोग हो रहा है। अब तक जितने शैलाश्रय हमने देखे वे सब आदि मानवों के आवास हेतु उपयुक्त थे। इनके अतिरिक्त कुछ छोटे शैलाश्रय भी हमें यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। इस प्रकार यहाँ अनेक छोटे बड़े और भी शैलाश्रय हैं। इसी तरह का एक और शैलाश्रय जो बाहर से पर्याप्त चौड़ा है, परंतु जैसे जैसे हम इसके भीतर प्रवेश करते जाते हैं स्थान संकीर्ण होता जाता है। एक अत्यंत गहरी गुफा और इसी के पार्श्व में एक और आश्रय, और ये दोनों स्थित हैं एक विशाल गुफा के भीतर, जिसके भीतर अभी मैं बैठा हूँ। और यह है इस गुफा का सम्मुख दृश्य। इस चलचित्र में हमने सिंघनपुर के दस शैलाश्रयों के चित्र दिखाने का प्रयास किया है। मैं आशा करता हूं कि इस चलचित्र में आपको अवश्य ही कुछ नवीन वस्तुएं एवं कुछ रोचक चित्र देखने को मिले होंगे। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।